नमस्कार दोस्तों आज हम सुनेंगे कहानी शिवजी के तीसरे नेत्र से कैसे भस्म हुआ काल रिप्या चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें महाकाल शिवड की महिमा अप्रम पार है उन्हें प्रसंद करने के लिए किसी खास प्रयास या पूजापाट की जरूरत नहीं होती बलकि सच्ची शद्धा और पूरे मन्द से किया गया प्रयास आपको भोलेनाती क्रिपा का पात्र बना सकता है शायद यहीं वज़े है कि अपने भक्तों के लिए महाकाल ने काल तक को भस्म कर दिया था ऐसी ही एक कथा मिलती है हमारे धार्विक गर्ण्थों में एक कथा के अनुसार राजा श्वेद केतु जो की भोलेनात के परमभक्त थे उन्होंने काल को भी जीत लिया था राजा श्वेद केतु, सदाचारी, सत्यवादी, धर्म के मार्ग पर चलने वाले शूर्वीर और प्रजा पालक थे वे अत्यंत ही निष्ठा और प्रेम भाव से प्रजा का पालन और अगाद आस्था और श्रधा भाव से शिव भक्ती करते थे उनके इस भक्ती भाव से महाकाल अत्यंत प्रसन थे उनकी कृपा से श्वेद केतु के राज्य के लोग दुख, दरिद्रता, अकाल मृत्यो और महामारी से अजूते थे एक दिन जब राजा श्वेद केतु का जीवनकाल समप्थ होने को था और वे भोले नाद की अरादना में लीन थे तब चित्रकुप ने यमराज से कहा कि राजा श्वेद केतु की आयू अब पूरी हो चुकी है अब उनके प्राण हरने का समय है तब यमराज ने अपने दूतों को आग्या दी कि वे जाएं और श्वेद केतु के प्राण हर लाएं यम दूत राजा श्वेद केतु के पास पहुँचे तो वे शिव मंदिर में थे दूत बाहर ही खड़े हो गए श्वेद केतु गहरे ध्यान में थे बहुत देर हो गई ना श्वेद केतु का ध्यान तूटा ना ये दूत हीले दूत बिना अपना काम किये खड़े रहे जब वे वापिस नहीं पहुँचे और यम्राज ने विलंब होते देखा तो काल दंट संभाला और खुद चल पड़े दूतों के आने में देरी होने के चलते यम्राज स्वय ही राजा श्वेद केदू के प्राण हरने पहुचे लेकिन वहाँ उन्होंने देखा कि वे तो महादेव की सादना में लीन है अब तो वे सोच में पड़ गए कि इसके प्राण कैसे हरे उन्होंने सोचा कि ये अभी पूरी तरह शिफ पूजा में डूबा है इस थिती में शिफ पूजा का फुलंका नहीं किया जा सकता तब वे भी बाहर ही खड़े हो गए उधर जैसे ही काल को इसकी सूचना मिली तो उन्होंने तलवार निकाली और शिफ मंदिर में जागुसे काल ने देखा कि राजा श्वेद केतु अभी भी भिखवान शिफ के लिंग सुरूर के सामने बैठे ध्यानमग्द है वे जपट कर आगे बढ़ा और जैसे ही उसने राजा श्वेद केतु का सिर काटने के लिए तलवार उठाई शिफ ने अपना तीसरा नेत्र खोल कर काल की और देखा भुलेनाद का तीसरा नेत्र खुलते ही काल वही राजा श्वेद केतु के सामने जलकर भस्म हो गया थोड़ी देर बाद जब राजा श्वेद केतु का ध्यान टूटा उन्होंने अपनी आँखें खोली तो राक में बदल चुके काल को देखा उन्हें चिंता हुई कि ये कौन है और क्या है स्वेथ केतु ने भगवान शिर्व से पूछा ये भोले नाद ये किसकी राक है इसे किसने और क्यूं जलाया तब भोले नाद ने बताया कि ये काल था जो कि तुम्हारे प्राण हरने आया था राचा श्वेथ केतु ने कहा कि हे महाकाल ये तो आपकी ही आग्या से तीनों लोग में विचड़ता है लोग को नियंत्रन में रखता है इसी के भय से तो लोग गुन्य कारे करते हैं आप इन्हें अती शीक्र जीवन दान दे दे शिवजी की कृपा से काल जी उठा और उसने उठते ही श्वेट केतु को अपने गले से लगा कर बोला राजा तुम जैसा तो तीनों लोकों में कोई नहीं है तुमने तो अजै काल को भी जीत लिया जीवन दान पाकर काल और इम्राज ने कहा कि ऐसे जातक जो शिवजी के परमभक्त हैं सच्चे मन और पूरी शठा से महाकाल की पूजा में लीन रहते हैं सिर पर जटा और गले में रुद्रक्ष पहनते हैं विबूती का त्रिपुंड ललाट पर लगाते और पंचाक्षर मंत्र का जब करते हैं उन्हें कभी भी अकाल मृत्यू का ग्रास नहीं बनना पड़ेगा कथा के अनुसार इस आशिरवाद के बार श्वेद के तुने लंबे समय तक राज किया और फिर महाकाल की क्रिपा पाकर उनमें ही विलीन हो गए कहानी सुनने के लिए आपका धन्यवाद प्रिपा चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें